ॐ नमः शिवाय। जय नीलकंठ महादेव। कहते हैं अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल भी उसका क्या करे जो भक्त हो महाकाल का। शिवरात्रि आने वाली है और इस वीडियो में आपको मैं कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिसके ज़रिए आप शिव जी को बहुत जल्दी प्रसन्न कर सकते हैं, उनसे मन वांछित अपनी इच्छा को पूरी करवा सकते हैं। आपका कोई भी काम है शिव जी उसे पल भर में पूरा कर सकते हैं। सावन का महीना अपने आप में विशेष तौर पे महत्वपूर्णता रखता है। सबसे पहले तो मैं उन लोगों के लिए कहूँगा जिनके पास कोई भी उपाय, किसी भी प्रकार की कोई सुख सुविधा नहीं है और वह चाहते हैं कि इस शिवरात्रि को वो कुछ ऐसा करें कि देवों के देव महादेव उनसे प्रसन्न हो जाएं, तो एक बहुत ही छोटा सा उपाय है, बिल्कुल सरल है, कोई भी कर सकता है, घर में बैठे भी कर सकते हो, जहाँ कहीं हो आप वहाँ भी कर सकते हो। कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ 108 बार नाम लेना है भोलेनाथ का। आप अपने अंतर्ध्यान होके अपने मन से जैसे भी उनका नाम लेना चाहते हैं, पूरे दिन में 24 घंटे में एक बार उनका नाम लीजिए। 108 की माला से आप जाप कर सकते हैं या फिर उनके 108 नाम लीजिए। अगर आपको 108 उनके नाम नहीं पता है तो आप उनका जाप करिए। एक ही नाम को 108 बार जाप कर सकते हैं। जैसे कि आप बोल सकते हैं ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, इस प्रकार से आपको 108 बार बोलना है। अगर घर के आसपास आपके शिव मंदिर है तो बहुत ही उत्तम है और बहुत अच्छी बात है। अगर घर के आसपास नहीं है तो भी आपको शिव मंदिर ज़रूर जाना चाहिए और वहाँ पे गाय के दूध से रुद्राभिषेक करना चाहिए। गाय का दूध लीजिए और उसे शिवलिंग पर चढ़ाइए, उससे शिवजी आपसे अति प्रसन्न होंगे और आपकी जो मनवांछित फल है जो आपको वो ज़रूर मिलेगा। श्री रामचरितमानस में वर्णित है शिव पार्वती का जो विवाह है उसे पाठ करिए, इससे बहुत ज़्यादा आपके मन को सुकून मिलेगा और आने वाली सभी परेशानियों में आपको लाभ मिलेगा। श्री रामचरितमानस में वर्णित सीता राम विवाह का प्रसंग की सुंदर कथा का पाठ करें। गाय का शुद्ध देसी घी से दीप प्रज्वलित करें और 24 घंटे वह दीप शिव जी की मूर्ति या उनकी तस्वीर के आगे आपके घर के मंदिर में जलना चाहिए। यदि वह जलता है तो ऐसे माना जाता है कि सारी नकारात्मक ऊर्जाएं, जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी दरिद्रता है, किसी की बुरी नज़र है, वो आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाती है। तो ध्यान रहिए, आपके घर में दीप ज़रूर जलना चाहिए। आप आज से जला लीजिए, अभी से जला लीजिए, जब आप जागो तभी सवेरा है। भोले बाबा की शरण में जाइए।
केवल एकमात्र शिवजी ऐसे हैं जो कि सबसे जल्दी, सबसे प्रसन्न होते हैं। आपकी छोटी सी पूजा देखकर भी, आपके मनोगत भाव को देखकर भी वो अति प्रसन्न होते हैं। आपको इस बार ऐसा करना है कि इस शिवरात्रि को आपको निर्जला व्रत रखना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो जो भी आपने सोचा होता है, आपके मन में जो भी विचार होते हैं वो शिव जी तक तुरंत पहुंच जाते हैं और आपकी जो बात है वो आगे बढ़ती है, उनके पास आपकी अर्जी लग जाती है। भगवान शिव बहुत ही भोले हैं, वह बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। माता पार्वती शक्ति की देवी है। यदि इस पावन अवसर पर शिव पूजा के साथ साथ दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाए तो मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इसीलिए आपको माता का ध्यान सदैव रखना है। इस दिन विवाह का संकल्प करके दुर्गा सप्तशती का पाठ विशेष कर करें। सिद्ध कुंजी का स्त्रोत का 18 बार जाप करें। इससे आपके आने वाली दूर दूर की परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। इस शिवरात्रि बहुत अच्छा मुहूर्त बन रहा है। उस समय आप कुछ भी वर मांग सकते हैं और वह वर आपको मिलेगा ही मिलेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। और मैं आपसे चाहूँगा कि शिवरात्रि के दिन जितना हो सके सूती के वस्त्र धारण करें, जिससे कि आपको और ज़्यादा वाइब्रेशन अच्छी मिलेगी और ज़्यादा ऊर्जा आपको अच्छी मिलेगी। शिवजी को बेलपत्र बहुत ही प्रिय है। यदि आप तीन बेलपत्र जो कि जुड़े होते हैं आपस में वह चढ़ाते हैं तो शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। यह भी एक छोटा सा उपाय है। बेलपत्र चढ़ाने से भी शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी बातों को वह सुनने लगते हैं। शिवजी को काकभुशुंडी रामायण, जो कि मानस के उत्तराखंड में वर्णित है, उसको संकल्पित करके उसका सुंदर गायन करें। इससे आपको दीर्घायु मिलती है और आपके दुश्मन कमज़ोर होते हैं। यह बहुत अच्छा है उन लोगों के लिए जो दीर्घायु पाते, पाना चाहते हैं या जिनका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, वह रुद्राक्ष की माला ज़रूर धारण करें। शिवरात्रि के दिन सुबह से ही आपको शिवजी की पूजा पाठ में लग जाना चाहिए। अगर आप उस पार ब्रह्म परमेश्वर की पूरी पूरी कृपा पाना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपका जीवन अगर अब तक नहीं बदला है तो वो बदलने लगे, तो इसके लिए आपको सुबह से पूजा करनी शुरू होगी। पूजा अर्चना में आप पूरा दिन निकालिए, क्योंकि एक दिन अगर आप पूजा अर्चना में लगेंगे तो उससे भी बहुत बड़ा आपको रिजल्ट मिलने लगता है। शुरुआत का एक कदम ज़रूरी होता है, सारे कदम आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक कदम आप भोलेनाथ की तरफ बढ़ाइए, भोलेनाथ आपकी तरफ सौ कदम बढ़ाते हैं।
और जैसा मैंने आपको पूजा अर्चना करने के लिए बताया है वो ज़रूर करिएगा। रुद्राक्ष की माला ज़रूर पहनिए या उन लोगों को रुद्राक्ष की माला शिवलिंग को एक बार स्पर्श कर कर रुद्राक्ष की माला पहनिए और उन लोगों को दीजिए जिनको आप चाहते हैं कि वो आगे बढ़ें। तो शिवलिंग पर आपको रुद्राक्ष की माला को स्पर्श कराना है एक बार गंगा जल में धोके, और उसके बाद आप पहन सकते हैं या अपने प्रिय किसी को दे सकते हैं। याद रखिएगा, सुबह 11 बजे से पहले पहले आप उनके ऊपर, दोपहर के जो 11 बजते हैं उससे पहले पहले उनके ऊपर आप दूध चढ़ा सकते हैं। ये 11 बजे का समय इसलिए है क्योंकि बहुत से लोग नहीं उठ पाते, तो 11 समय का जो समय है वो आखिरी है। उससे पहले पहले अगर आप चढ़ाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फल मिलता है। जितना जल्दी आप उठ सकते हैं सुबह उठिए और अपने पूरे दिन को शिवजी के साथ लीन हो जाइए। शिवजी की पूजा पाठ में घर में सुगंधित धूप बत्ती जलाइए, अगरबत्ती नहीं जलानी है क्योंकि अगरबत्ती में बांस होता है और यदि बांस को जलाया जाए तो हिंदू धर्म के अनुसार ये सही नहीं माना जाता। इससे देवता रुष्ट होते हैं और आपकी पूजा खंडित मानी जाएगी। आपको धूप बत्ती जलानी है, आपको गूगल जलाना है, आपको लोबान जलाना है, जो आपको अच्छा लगे। और अपने घर में अगर आप चाहते हैं कि ऐसी एनर्जी, ऐसी पॉजिटिविटी आ जाए जो आपने पहले कभी महसूस ना की हो, तब आपको शुद्ध देसी गाय का गोबर और उसमें थोड़ा सा घी डालकर उसकी धुनी अपने पूरे घर में करनी है और उसके बाद जो आपके घर का सकारात्मक माहौल होगा वह सिर्फ आप ही जान सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव चीज़ है, इसे हम लोग खुद करते हैं और इसका असर हम देखते हैं। आप कोशिश करके देखिए, आपके घर के सारे दुष्परिणाम या जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है वह आपके घर से कैसे छू हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। दूसरी बात यह है कि भोले बाबा किसी तरह के चढ़ावे के या किसी दान के भूखे नहीं होते, वो तो आपकी भावनाओं के भूखे हैं। अगर आप सच्चे मन से उन्हें याद करते हैं तो वो हमेशा आपके पास आते हैं और ऐसा कभी नहीं होता कि वो आपकी बात ना सुने। याद रखिए, आप में ही कुछ कमी होती है जो कि आपकी बात उन तक नहीं पहुंच पाती, वरना वह तो सदैव आपके साथ हैं, आपके पास हैं। और जो सबसे बड़ा उपाय है आज की हमारी वीडियो का वो यह है कि इस शिवरात्रि भोले बाबा के साथ एक प्रण कीजिए, उनसे एक वायदा कीजिए कि आपकी जितनी भी बुरी आदतें हैं आप उसे छोड़ देंगे, आप उनको अब दोबारा नहीं आजमाएंगे। यदि आप ऐसा करते हैं तो यकीन मानिए आपके अंदर इतनी शक्ति आ जाती है कि जितनी भी आपकी बुरी आदतें होती हैं वो दूर होने लगती हैं, जितने भी आपके दुश्मन होते हैं वो आपसे दूर हो जाते हैं और आपका जीवन गति अनुसार आगे बढ़ने लगता है। शिव जी की पूजा आराधना आपको ज़रूर करनी है और किस प्रकार से करनी है यह मैंने आपको बताया है। आपको बिल्कुल विधि विधान से करनी है। अगर आपको विधि विधान से नहीं आता तो आप किसी पंडित के सानिध्य में भी पूजा करवा सकते हैं। अगर आपके आसपास कोई पंडित नहीं है और आपको नहीं पता कैसे करनी है तो आप यूट्यूब के माध्यम से भी पूजा कर सकते हैं। यदि फिर भी ना पता चले तो आप अपने हिसाब से भी पूजा कर सकते हैं। भोले बाबा आपके भाव के भूखे हैं, मैंने कहा आपके भाव के, तो आपके अगर भाव अच्छे होंगे तो वह आपको आपकी पूजा जैसी भी होगी उसे स्वीकार कर लेंगे और उनकी जो कृपा है, उनकी जो शक्तियां हैं वो आपके ऊपर आएंगी और पूरी तरह से आपका जीवन बदल जाएगा। और शिव तांडव स्तोत्र रात को 10 बजे आपको ज़रूर करना है, शिव चालीसा करनी है, शिव का पाठ करना है। जितना हो सके शिव में लीन हो जाइए इस समय, क्योंकि उनका भंडारा जब खुलता है, वो जब देते हैं तो दोनों हाथों से देते हैं। उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। कुछ भी अगर पूछना होगा तो कमेंट सेक्शन में आप नीचे दे सकते हैं, अपना मैसेज छोड़ सकते हैं। और क्योंकि ज़्यादा मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आती हैं, तो सबका फ़ोन नहीं उठाया जा सकता। इसके लिए सबसे बेहतरीन उपाय यही है कि आप हमें ईमेल करिए। और शिवरात्रि क्योंकि आज मेरे महादेव का वार है, तो आज के दिन जो भी कोई ग्रुप में आने की रिक्वेस्ट करता है उसे फ्री में ग्रुप में ऐड किया जाएगा, फ्री में आपको शामिल किया जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है उनके लिए जो ग्रुप में आने के लिए मुझे मैसेज करते हैं। तो याद रखिएगा, शिवरात्रि पर आप सभी जो भी ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं उनको फ्री में ऐड कर लिया जाएगा। आपको सिर्फ व्हाट्सएप करना है। अगर व्हाट्सएप पर आप कर देते हैं फिर भी आप शामिल नहीं हो पा रहे किसी भी तरह से, तो आपको ईमेल एड्रेस पर हमें ईमेल करना है, अपना नाम, आप कहाँ से हैं और आप ग्रुप में क्यों शामिल होना चाहते हैं, सिर्फ आपको इतना बताना है और आपको जल्द से जल्दी ग्रुप में शामिल कर लिया जाएगा। और जाते जाते इतना ही कहूँगा कि भोलेनाथ की भक्ति में लीन हो जाइए, बिल्कुल दुनियादारी की बातों को भूल जाइए, क्योंकि जब भोलेनाथ आपके साथ हैं तो आपको किसी और के साथ की ज़रूरत नहीं पड़ती। याद रखिएगा, जब भोलेनाथ आपकी तरफ हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके विपरीत कौन है। ओम नमः शिवाय।